उसकार दूस्तो जन्नीफर विंगिट जल्दी ही अपनी साधी के एनाउंसमेंट करने जा रही है वो भी सिवे नारंग के साथ में जी हाँ दोस्तो आखिर क्या बात है जो की बेहद एक्टर जन्नीफर विंगिट अपने साधी के एनाउंसमेंट वो भी सिवे नारंग के साथ में करने जा रही हैं। तो पूरी बात में आज आप लोगों के बीच में बताने जा रहा हूं। दोस्तो मेरा नाम है रोहित नागर अगर आपने मेरा यूटूब चनल अभी तक सस्क्राइब ही नहीं किया है तो गाईज आप लोगों से अनुरोद करना चाहूँगा कि किरपे मेरे यूटूब चनल को अभी सस्क्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए and कॉमेंट करके जरूर बताईए जैसा कि सभी को पताए कुसल टर्णन के साथ में काम करने के बाद में उन्होंने सिवे नारंग के साथ में काम किया था क्योंकि लोग जानते हैं कि सिवे नारंग के साथ में जन्नीफर विंगिट ने बेहस सीजन 2 में काम किया था जिसमें उन्होंने माया की भूमी का निभाई थी हाला कि बेहस सीजन 1 में भी उन्होंने माया की भूमी का निभाई थी और जन्नीफर विंगिट ने जो माया की भूमी का निभाई थी वो भूमी का सभी को काफी पसंद आई थी और बेहस सीजन वन में ही आप लोगों देखा होगा कि कुशल टर्नन ने अरजुन सर्मा की भूमी का निवहीती अरजुन सर्मा एंड बात की जाए माया का तो माया और अरजुन सर्मा का जो किरदार था वो भी ओडियंस को काफी पसंद आया था सूत्रों के हवाले से खवर मिल रही है कि बेहस सीजन टू में जो जिस तरीका से जनिफर विंगिट एंड सिवे नारंग को देखा गया तक काफी पसंद किया था इसी लिए अब जनिफर विंगिट ने एक नया फैसला लिया है और मेकर्स ने वो नया फैसला इस पिरकार से है कि आने वाला जो प्रोजक्ट है यानि कि आपका अपना सबसे फैबरेट और सबसे चहीता प्रोजक्ट वो है बेहत जी हां अब बेहत का तीसरा पार्ट आप के बीच में जल्द ही दस्तक देने जा रहा है जिसमें जनिफर विंगिट के अपोजिट नजराएंगे सिवे नारंग और उनसे साथ फैरे लेते विए नजराएंगे यानि कि रूदर एंड माया एक बार फिर से अपने साथ फैरे में बंदने जा रहे हैं जो कि सीरियल में आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से दोनों एक दूसरे के साथ में साधी करने जा रहे हैं हाला कि इस बात को सुनने के बाद में ओडियोंस काफे एक्साइटिड है कि जन्निफर विंगिट की नई पारी की सुरुवात होने जा रही है वो भी बेहस सीजन 3 के साथ मे जिसका ओडियोंस को लंबे समय से इंतिजार भी रहा है साथ ही दोस्तों मैं आप लोगों से अनुरूद करना चाहूंगा चैनल को सस्क्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और कॉमेंट करके आप लोग मेरे को जरूर बताए थैंक्यू